दोस्तों केदारनात को क्यों कहते हैं जागरत महादेब। दो मिनिट की ये कहानी आपके रूंगडे खड़े कर देगी। एक बार एक सिब वक्त अपने गाउं से केदारनात धाम की आत्रा पर निकला। पहले यातायात की सुब्दाय तो थी नहीं वह पैदाल ही निकल पड़ा। रास्ते में जो भी मिलता केदारनात का मार्क पूछ लेता। मन में भग्वान सिब का ध्यान करता रहता चलते चलते उसको महीनों बीट गए आखिरकार एक दिन वाकेदारनात धाम पहुची गया। के दानात में मंदिर के दूआ छे महीने खुलते हैं और छे महीने बंद रहते हैं। वह उस समय पर पहुचा जब मंदिर के दूआ बंद हो रहे थे। पंडिर जी को उसने बताया है कि वह बहुत दूर से महीनों की यात्रा करके आया है। पंडिक जी से प्रात्ना की क्रपा करके दर्वाजे कोल कर प्रभू के दर्सन करवा दीजिए लेकिन वहां का तो एक नियम है एक बार बंद तो बंद नियम तो नियम ही होता है पर वह बहुत रोया, बार बार वगवान सिभ तो याद किया कि प्रभू बस एक बार दर्सन करा दो, वह प्रातना कर रहा था सभी से, लेकिन किसी ने भी नहीं सुनी पंडर जी बोले, अब यहाँ छे महीने बाद आना, छे महीने बाद यहाँ के दरवाजे कुलेंगे, यहाँ छे महीने बर्फ और ठंड पड़ती है, और सभी जन वहाँ से चले गए, वहाँ वहीं रोता रहा, रोते रोते रात होने लगी, चारोतर फंदेरा हो गया, लेकिन उसे बिश्वास था के अपने सिप पर की वो जरूर प्रपा करेंगे, उसे बहुत भूक और प्यास भी लग रही थी, उसने किसी की आने की हाट सुनी, देखा एक सन्यासी बाबा उसकी ओर आ रहे हैं, वह सन्यासी बाबा उसके पास आया, और पास में बैठ गया, पूचा बेटा कहां से आया हो, उसने सारा हाल सुना दिया और बोला, मेरा आना यहां पर बैरत हो गया बाबा जी, बाबा जी ने उसे समझाया और खाना भी दिया, और पिर बहुत देर तक बाबा उससे बाते करते रहे, बाबा जी को उस पर दया आ गई, वह बोले, बेटा मुझे लगता है सुबह मंदिश जरूर खुलेगा और तुम दर्सन जरूर करोगे बातों बातों में इस वक्त को ना जाने कब नींद आ गई सुर्य के मंदिम प्रकास के साथ बक्त की आग खुली उसने इदर उदर बाबा को देखा किंतु वह कहीं नहीं थे इससे पहले की वाक कुछ समझ पाता उसने देखा पंडिश जी आ रहा है और अपनी पूरी मंदिली के साथ उसने पंडिश जी को परणाम किया और बोला कल आ ही हो ना जो मंदिल का द्वार बंद होने पर आय थे जो मुझे मिले थे छे महीने होते ही बापस आ गये उस आदमी ने आश्चेर से का नहीं मैं कहीं गया ही नहीं कल ही तो आप मिले थे रात में मैं यहीं सो गया था मैं कहीं नहीं गया पंडिश जी के आश्चेर का ठिकान माद करके गया सकता है। तब उस वक्त ने उनको सन्यासी बाबा के मिलने और उसके साथ की गई सारी बाते बता दी marca कि एक सन्यासी आया था लंबा था बड़ी बड़ी जटाए एक हाथ में तुछूल और एक हाथ में डंब्रू लिए म्रक्स खाला पहने हुए था पंडित जी और सब लोग उसके चड़नों में गिर गए बोले हमने तो जिन्दगी की लगा दी किन्तु प्रभू के दर्सन ना पा सके सच्चे वक्त तो तुम हो तुमने तो साक्षात बग्मान सिव के दर्सन किये हैं उन्होंने ही अपनी योग माया से तुमारे छे महीने को एक राप में परिवर्तित कर दिया काल खंड को छोटा क कर दिया यह सब कुमारे पवित्रमन कुमाई सद्धा और विश्वास के कारण ही हुआ है आपकी वक्ति को परणाम हर हर महा देग। दोस्तों आपको यह सच्छी घटना अच्छी लगी हो गया अगर अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए धन्ह आपको लगी है आपको लाइक करिए बटना आपको यह लगी है अच्छी लगी है